हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आज की इस वीडियो में मेरे पास आ चुका है Tecno Spark 20 Pro। Tecno का लेटेस्ट मॉडल है Tecno Spark 20 Pro Plus के बाद इसको लॉन्च किया गया है। आ, तो आज हम इस फ़ोन के Top 10 Hidden Features के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले आप फ़ोन देख सकते हैं, फ़ोन के बैक पर लेदर फिनिश देखने को मिल जाती है और डुअल कैमरा दिया गया है, 108 मेगापिक्सल मेन सेंसर है और फिंगरप्रिंट राइट साइड पर देखने को मिलता है। फ्रंट पर 32 मेगापिक्सल कैमरा दिया गया है, 1080 पिक्सल डिस्प्ले और 120 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट के साथ आता है ये फ़ोन। आ जाते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। सबसे पहले फीचर की बात की जाए तो इस फ़ोन में आइकॉन साइज़ का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। उसके लिए आपको आना है सेटिंग्स में और सेटिंग्स में आने के बाद आप आ जाएंगे पर्सनलाइजेशन में और यहाँ पर डेस्कटॉप सेटिंग देखने को मिल जाएगी। अपीयरेंस में आ जाएंगे और यहाँ पर आइकॉन साइज़ आप बढ़ा सकते हैं, कम भी कर सकते हैं, मैक्सिमम 120% तक इसको बढ़ा सकते हैं। काफ़ी अच्छा फीचर है और बड़े आइकॉन्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। दोबारा अगर आपको इसको होम स्क्रीन से एक्सेस करना है तो आपको होम स्क्रीन पर होल्ड करना है और डेस्कटॉप सेटिंग आपको यहाँ पे भी मिल जाएगी। अपीयरेंस में आ जाएंगे और आइकॉन साइज़ आप यहाँ पर 80% कम कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आइकॉन्स जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा छोटे हो गए हैं। दोबारा होल्ड करेंगे होम स्क्रीन पर अपीयरेंस और यहाँ पर मैं इसको 100% कर देता हूँ और ये डिफ़ॉल्ट पर वापस आ गए हैं अपनी शेप में, अपने साइज़ में। नेक्स्ट फीचर की बात की जाए तो इस फ़ोन में एप्लीकेशंस को हाइड किया जा सकता है। उसके लिए आपको आना है फ़ोन मैनेजर में, जो कि आपको ऐप ड्रॉअर में देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको फ़ोन मास्टर नाम की एक एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगी, फ़ोन मास्टर या फिर फ़ोन मैनेजर। तो यहाँ पर आप नीचे आ जाएंगे, प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में वॉल्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप कोई भी पासवर्ड रख सकते हैं। आ, मैंने पैटर्न को सिलेक्ट किया हुआ है। इसके अलावा न्यूमेरिक और अल्फ़ा न्यूमेरिक आप सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर अकाउंट को भी लिंक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप पिक्चर्स, वीडियोस, एप्लीकेशंस और रिकॉर्डिंग्स और डॉक्यूमेंट्स को हाइड कर सकते हैं। अभी के लिए मैंने एप्लीकेशन को हाइड करना है तो यहाँ पर मैं कोई भी एप्लीकेशन सेलेक्ट कर लूँगा। जैसे कि मैं एसफाल्ट 9 को सिलेक्ट करता हूँ और ये एप्लीकेशन हाइड हो गई है। इसको ऐप ड्रॉअर में सर्च करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर एसफाल्ट 9 नेम की कोई भी एप्लीकेशन नहीं है। दोबारा आ जाते हैं Settings में और Settings में भी ये ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। आपको Settings में आना है और Settings में आने के बाद प्राइवेसी में आ जाएंगे। टॉप पर राइट साइड पर प्राइवेसी प्रोटेक्शन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर वॉल्ट का ऑप्शन दिया गया है और आप अपना पासवर्ड एंटर कर देंगे और यहाँ पर ऐप्स में आ जाएंगे, 3 डॉट यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ से आप इसको अनहाइड कर सकते हैं।
काफ़ी अच्छा फीचर है, बिल्ट इन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एस्फाल्ट नाइन यहाँ पर शो हो रही है और आप अपनी मर्ज़ी की कोई भी एप्लीकेशन हाइड कर सकते हैं। नेक्स्ट फीचर की बात की जाए, और ये मेरा मोस्ट फेवरेट फीचर है, इससे आपका फ़ोन भी काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो जाता है। अल्ट्रा टच का ये फीचर देखने को मिल जाता है इस फ़ोन में। आपको आ जाना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आने के बाद डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस में आ जाएंगे तो यहाँ पर अल्ट्रा टच का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप स्वाइप स्पीड को अल्ट्रा फास्ट कर सकते हैं। इसके अलावा मोशन स्पीड को फास्ट कर सकते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं फ़ोन काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो गया है। फ़ोन के एनिमेशंस आप चेक कर सकते हैं, मोशन स्पीड काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो गई है। आ, लेकिन ये फीचर आपके फ़ोन की जो बैटरी है वो काफ़ी जल्दी कंज्यूम करेगा। तो यहाँ पर इसको मैं नॉर्मल कर देता हूँ। अगर आप ये फीचर यूज़ करना चाहते हैं तो ये फीचर आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपको बैटरी का इशू काफ़ी ज़्यादा फेस करने को मिलेगा। नेक्स्ट फीचर की बात की जाए तो इस फ़ोन में एप्लीकेशंस को लॉक लगा सकते हैं। उसके लिए आपको आना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आने के बाद पासवर्ड एंड सिक्योरिटी में आ जाएंगे। यहाँ पर आपको सिक्योरिटी ऐप में ऐप लॉक का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर कोई भी पासवर्ड आप लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पर न्यूमेरिक पासवर्ड को सिलेक्ट करता हूँ और कोई भी पासवर्ड यहाँ पर मैं एंटर कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कोई भी अकाउंट भी आप लिंक कर सकते हैं। क्रोम को ऑलरेडी लॉक लगा हुआ है। और अगर आप कोई भी एप्लीकेशन को लॉक लगाना चाहते हैं तो जैसे कि मैं मैसेजेस को लॉक लगाता हूँ और यहाँ पर सेटिंग्स भी देखने को मिल जाती हैं जिनमें पैटर्न को विजिबल कर सकते हैं और ऑफ भी कर सकते हैं इसको। इसके अलावा लॉकिंग मेथड यहाँ पर आप देख सकते हैं। एप्लीकेशन के इमीडिएटली बंद होने के बाद एप्लीकेशन लॉक हो जाए तो ये ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। एप्लीकेशन बंद होने के एक मिनट बाद भी एप्लीकेशन को लॉक लगा सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इमीडिएटली एप्लीकेशन के बंद होने के बाद लॉक लगाना चाहूँगा और यहाँ पर मैं मैसेजेस को एक्सेस करूँगा और यहाँ पर मैं पासवर्ड एंटर करूँगा और दोबारा मैं इसको बंद करके एक्सेस करूँगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पासवर्ड जो है वो लगा हुआ है। दोबारा अगर आपको इसको ऑफ़ करना है तो ऐप लॉक में आ जाएंगे और यहाँ पर अपना पासवर्ड एंटर कर देंगे और सेटिंग में आप इसको ऑफ़ कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा फीचर है, बिल्ट इन देखने को मिल जाता है। किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है एप्लीकेशंस को लॉक लगाने के लिए। नेक्स्ट फीचर की बात की जाए तो जैसे कि आईफोन्स में डायनामिक आइलैंड का फीचर दिया गया है, यहाँ पर डायनामिक पोर्ट का फीचर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको ये फीचर देखने को मिल जाएगा। सेटिंग्स में आ जाएंगे और सेटिंग्स में आने के बाद स्पेशल फंक्शन में आपने आ जाना है और यहाँ पर डायनामिक पोर्ट का फीचर दिया गया है। तो ये ऑलरेडी ऑन है। इसको आप face lock, background call, charging animation, charge completion reminder और लो बैटरी रिमाइंडर पर यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं फ़ोन को चार्जिंग पर लगाता हूँ और आप देख सकते हैं डायनामिक पोर्ट का फीचर काफ़ी ज़्यादा अच्छा फीचर है और फ़ोन को काफ़ी ज़्यादा कूल बनाता है। एक बार दोबारा मैं आपको चेक करवा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा फीचर है। इसके अलावा आप इसको फेस लॉक और बैकग्राउंड कॉल पर भी यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट फीचर की बात की जाए तो इस फ़ोन में रिमूव एनिमेशंस का फीचर देखने को मिल जाता है। अगर आपको एनिमेशंस नहीं पसंद तो आप उनको रिमूव कर सकते हैं। आपको आ जाना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आने के बाद स्पेशल फंक्शन में आ जाएंगे। स्पेशल फंक्शंस में नीचे आपको एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। टेक्स्ट एंड डिस्प्ले में आ जाएंगे और यहाँ पर रिमूव एनिमेशंस को ऑन कर देंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं एनिमेशंस जो हैं वो रिमूव हो गए हैं। और यहाँ पर आप फ़ोन की स्पीड भी चेक कर सकते हैं। फ़ोन भी काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो गया है। दोबारा यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो अगर आपको दोबारा एनिमेशंस को ऑन करना है, दोबारा एक्सेसिबिलिटी में आ जाएंगे, टेक्स्ट एंड डिस्प्ले इसको ऑफ कर देंगे और दोबारा जो एनिमेशंस हैं वो वापस आ गए हैं। नेक्स्ट फीचर की बात की जाए तो इस फ़ोन में 360 डिग्री फ्लैश देखने को मिल जाती है। फ्रंट और सॉरी बैक और फ्रंट दोनों पर आपको फ्लैश देखने को मिल जाएगी एक ही टाइम पर। तो आपको आ जाना है कंट्रोल सेंटर में और कंट्रोल सेंटर में आने के बाद यहाँ पर आपको एक फ्लैश लाइट के साथ एक छोटा सा एरो देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप बैक फ्लैश लाइट ऑन कर सकते हैं, फ्रंट फ्लैश लाइट ऑन कर सकते हैं और इसके अलावा 360 डिग्री फ्लैश लाइट भी ऑन कर सकते हैं, जो कि फ्रंट और बैक दोनों फ्लैश लाइट्स ऑन हो जाएंगी। नेक्स्ट फीचर की बात की जाए तो इस फ़ोन के कैमरा में फ्रंट पर dual tone colour flash light देखने को मिल जाएगी। तो आपको आ जाना है फ्रंट कैमरा में और फ्रंट कैमरा पर यहाँ पर आप फ्लैश लाइट में आ जाएंगे और यहाँ पर ये डुअल फ्लैश लाइट दी गई है। इसका आप कलर भी चेंज कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं एक फ्लैश वाइट है और एक वार्म कलर में है, दोनों को वाइट भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, तो ये दोनों वाइट हो गई हैं और इसकी ब्राइटनेस को भी बढ़ा और कम कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा फीचर है। नेक्स्ट फीचर की बात की जाए तो इस फ़ोन में इंटरनेट स्पीड मीटर देखने को मिल जाता है। उसके लिए आपको आना है सेटिंग्स में और सेटिंग्स में आने के बाद आपको आ जाना है डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस में। डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस में नीचे आ जाएंगे स्टेटस बार में और यहाँ पर आप देख सकते हैं इंटरनेट स्पीड आप इसको ऑन कर सकते हैं। इंटरनेट स्पीड मीटर को आपके इंटरनेट की जो स्पीड है वो साथ साथ आपको पता चलती रहेगी। स्टेटस बार में यहाँ पर आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा फीचर है। और नेक्स्ट फीचर की बात की जाए तो इस फ़ोन में गेम मोड का फीचर दिया गया है। आपको आ जाना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर स्पेशल फंक्शन में आ जाएंगे और स्पेशल फंक्शन में गेम मोड का फीचर दिया गया है। तो यहाँ पर इसको मैं ऑन कर देता हूँ। Game assistant panel, game data, message, notification method आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको नोटिफिकेशन को हाइड करना है तो हाइड भी कर सकते हैं। और जब आपको नोटिफिकेशन रिसीव होगा तो कुछ तो कुछ इस तरह से ये रिसीव होगा जब आप गेम खेल रहे होंगे। और इसके अलावा गेम एंटी एडिक्शन मोड देखने को मिल जाता है, ग्राफिक एनहेंसमेंट देखने को मिल जाती है जिसमें क्लासिक, कलरफुल, सॉफ्ट और रियलिस्टिक ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं। और इसके अलावा गेम मैनेजमेंट भी देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर आप इसको ऑन ऑफ भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको चेक करवा देता हूँ गेम मोड।
इसको आप एक्सेस कैसे कर सकते हैं, यहाँ पर एक छोटा सा आपको बार नज़र आएगा। तो यहाँ पर एक्विलिब्रियम मोड अभी ऑन है और यहाँ पर आप देख सकते हैं C P U sixty six percent, G P U twenty one percent और परफॉर्मेंस मोड पर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। एफ पी एस सिक्सटी मिल रहे हैं हमें और पावर सेविंग मोड भी यहाँ पर देखने को मिल जाता है। काफ़ी अच्छा फीचर है। इसके अलावा screen shot, screen record, WiFi on off कर सकते हैं। मेमोरी क्लीन अप दिया गया है। क्विक एक्सेस टूल्स देखने को मिल जाती हैं जिसमें brightness locking, off screen gaming, gaming temperature control देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बैराज मोड और हाइड नोटिफिकेशन देखने को मिल जाता है। एंटी इंटरफेरेंस मोड देखने को मिल जाता है और गेम प्ले एड ऑन्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर ग्राफिक एनहेंसमेंट भी आप देखने को मिल जाती है, रियलिस्टिक, सॉफ्ट और कलरफुल। काफ़ी अच्छा फीचर है। अगर आप ये यूज़ करते हैं तो आप अपने गेमिंग एक्सपीरियंस को इस फ़ोन में काफ़ी ज़्यादा अच्छा बना सकते हैं। तो ये थे इस फ़ोन के टॉप टेन फीचर्स। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।